हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके favourite YouTube channel Exam Tak Warriors पर। आज हम बात करने वाले हैं प्रोनाउन के लास्ट पार्ट के बारे में, यानी कि जो है पार्ट सेवन। इससे पहले पार्ट सिक्स वीडियो मैंने बना रखा है। तो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी बोर्ड से पढ़ रहे हैं, तो इतना अगर आप पढ़ लेते हैं प्रोनाउन जो ये लास्ट पार्ट है, तो एग्जाम में इसे बाहर क्वेश्चन नहीं आने वाला है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और उससे पहले जितने भी वीडियोज हैं उनको जरूर वॉच करें, तब जाकर ये चीज़ें क्लियर हो पाएंगी। आज हम लोगों को पढ़ना है, जैसा कि थंबनेल में आप लोगों ने देख लिया, स्टार्टिंग में हमें लेकर चलना है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। क्या लेकर चलना है? रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। इससे दिखता नहीं है सही से। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को लेकर चलेंगे, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का जो यूज होता है, कैसे यूज करते हैं, पार्ट वन में हमने बता दिया था कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जो होते हैं ना, क्या होते हैं। जब हम सेल्फ जोड़ते हैं किसी भी प्रोनाउन में, जब हम सेल्फ जोड़ते हैं या सेल्फ जोड़ते हैं, ठीक, तो उसी को हम बोलते हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। जैसे कि आई का होता है my self, क्या होता है? आई का होता है my self. We का होता है our self, क्या होता है? और देखो जब सिंगुलर के लिए यूज करेंगे तब हम my self use करेंगे, और जब प्लूरल के लिए यूज करेंगे तो my self use करेंगे, ठीक। वी का क्या होता है? Our self. क्या होता है? Our self. We के लिए क्या होता है? Our self. पहले भी इस चीज़ को हमने करा रखा है, जब वो चीज़ बार बार आता है तो याद हो जाता है, ठीक है ना। यू का क्या होता है? Your self. क्या होता है? Your self. ये प्लूरल है, यू क्या है? प्लूरल है, इसलिए यहाँ पे सेल्फ आ जाएगा, ठीक है ना। इट का क्या होता है? It self. क्या होता है? It self. दे चूंकि प्लूरल है तो देम सेल्फ बनाएगा, क्या बनाएगा? देम सेल्फ। और क्या छूट गया है? ही का हो जाएगा हिम सेल्फ, क्या हो जाएगा? Him self. सी का हो जाएगा हर सेल्फ। यहां तक इसके क्या होते हैं? प्रोनाउन होते हैं। यहां पे जब यहां पर क्या करता है, वर्ब का जो सब्जेक्ट होता है ना, जब वर्ब का जो सब्जेक्ट होता है वो खुद पर ही एक्शन करने लगे, जब वर्ब का सब्जेक्ट जो है खुद पर ही एक्शन करने लगे तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहलाता है, ठीक। अब ये सर कैसे समझ आना, वो चीज़ वो चीज़ और बताइए। जैसे मैं खुद को ही मार रहा हूँ, मैं खुद को ही मार रहा हूँ, या फिर मैं चाकू से खुद के हाथ को काट रहा हूँ, तो ये सब जो स्वयं अपने ऊपर ही, यानी कि जो वर्ब का सब्जेक्ट होता है, जो काम करने वाला होता है ना, वो खुद को ही नुकसान पहुंचाता है, खुद ही कोई काम करता है, तो उसे हम बोलते हैं बेटा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। ये तो हिंदी का डिफिनेशन हो गया। और कहीं भी सेल्फ या सेल्फ जो लगा होगा तब भी वह रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के तहत आ जाएगा। आई का my self, my self जो दोनों होता है, क्योंकि सिंगुलर है तो my self use करते हैं, और बेटा प्लूरल है तो my self, my self use करेंगे, ठीक। We plural है तो our self use करेंगे, you plural है तो your self. ये दिख रहा है ना अच्छे से, और इट है तो इट सेल्फ, दे है तो देम सेल्फ, ही है तो हिम सेल्फ। और ये देखो ये सिंगुलर होते हैं, क्या होते हैं? सिंगुलर। और यहाँ पर आई क्या होता है? एस पी, सिंगुलर प्लूरल दोनों के लिए यूज होता है। अगर आई के साथ इज लगा है, ठीक, एम लगा है, वाज लगा है, हैज लगा है, तो ये सिंगुलर होते हैं। लेकिन अगर आई के साथ हैव लगा है, आई के साथ वेयर यूज हुआ हुआ है, तो वो प्लूरल के तहत आ जाएगा है, ठीक है ना। तो देखते हैं कैसे यहाँ पे चीज़ें सेट करते हैं। जैसे I, I hurt myself, myself, I hurt myself. I का मतलब क्या होता है? मैं। हर्ट मतलब होता है नुकसान पहुंचाता हूँ, my self मतलब स्वयं होता है। इसका पूरा मीनिंग स्वयं से ज़्यादा, मतलब खुद के स्वयं से ज़्यादा रिलेट करेगा। तो I hurt my self, ये यहाँ पर क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सही। I hurt myself, I मतलब क्या होता है? मैं। हर्ट मतलब होता है नुकसान पहुंचाता हूँ, और my self मतलब होता है स्वयं को। यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है बेटा? सब्जेक्ट यहाँ पर आई है, और आई क्या कर रहा है? खुद को ही नुकसान पहुंचा रहा है। आई क्या कर रहा है? खुद को ही नुकसान पहुंचा रहा है। तो यहां पर क्या हो जाएगा? अब देखेंगे, I am, I am hurting myself या my self. अब दोनों में से क्या रहेगा? आई मतलब मैं, धीरे बोलो सुना दे, आई माने मैं, आई माने मत बोलो, धीरे बोलो, आई माने होता हूँ, हर्टिंग मतलब मतलब नुकसान पहुंचाता हूँ, मैं खुद को नुकसान पहुंचाता हूँ, पहुंचाना हूँ, तो I am आया है ना। तो अगर बेटा I am आता है तो वह सिंगुलर के लिए आता है, सिर्फ एक के लिए आता है। तो आई के साथ सिंगुलर है तो यहाँ पे my self लग जाएगा, और my self जो क्या हो जाएगा? मिस्टेक हो जाएगा, मतलब my self जो क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। गलत इस वजह से होगा क्योंकि यहाँ पे प्लूरल नहीं है, एज ए सिंगुलर यूज हुआ है, और जब एज ए सिंगुलर यूज होगा तो वहाँ पर क्या यूज करेंगे? My self use करने वाले हैं। क्या यूज करने वाले हैं? My self. अब यहाँ पर I have, I have hurted, I have hurted. अब यहाँ पर हमने चेंज कर दिया ऑप्शन, यहाँ पर हम लिख दिया my self या कर दिया my self. अब यहाँ पर क्या लगने वाला है, यहाँ पर देखेंगे आई के साथ मैंने बताया जब कभी भी हैव आ जाए, वर आ जाए, ठीक, और उसके साथ आर आ जाए तो वो प्लूरल होता है। क्या होता है? प्लूरल होता है। तो बेटा यहाँ आई के साथ हैव का यूज हुआ है, किसका यूज हुआ है? हैव का। तो यहाँ जो आई है ना वह प्लूरल बन चुका है। क्या बन चुका है? प्लूरल। तो यहाँ पे my self वाला गलत हो जाएगा, my self वाला क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। एस ई एल रहता है, क्या रहता है? S E L V S रहेगा। सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, ये लिख ही देते हैं my self. ये चीज़ें हो रही हैं। अगर यहाँ पे हैव है, वर है या फिर आर है तो my self रहेगा। क्या रहेगा? My self रहेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे बात करते हैं They loved, marker को चेंज करेंगे, they loved, they loved, they loved himself, they loved himself. यहाँ पे पार्ट ए है, ये ये है part B. They loved himself so much that, यहाँ पूरा सेंटेंस हमने थोड़ा बड़ा सेंटेंस लिखा है, part A, part B, part C, part D और पार्ट ई। किस पार्ट में यहाँ पर एरर है ये देखना है, ध्यान से चीजों को देखेंगे। They loved himself so much that they thought of none, वो उसे इतना ज़्यादा प्यार कर रहे थे कि दूसरे के बारे में सोचते ही नहीं थे। ठीक, नन मतलब क्या होता है, किसी और के बारे में नहीं, और थॉट मतलब होता है सोचे, सो मच मतलब होता है इतना अधिक, वो उसे इतना अधिक प्यार करते थे, जैसे मैं किसी से इतना अधिक प्यार करता हूँ कि किसी के बारे में सोचने का समय ही नहीं पाता हूँ। तो यहाँ पे बात कर रहा है क्या ये सेंटेंस एरर है या सही है। बेटा दे के साथ यहाँ पर क्या आना चाहिए, देम सेल्फ आना चाहिए। क्या आना चाहिए, देम सेल्फ आना चाहिए। जबकि यहाँ लिखा हुआ हिमसेल्फ, हिमसेल्फ का यूज तब करते जब यहाँ पर यहाँ रहता ही सब्जेक्ट, यहाँ दे है, सब्जेक्ट क्या है, दे है, तो यहाँ पे देमसेल्फ होना चाहिए। हिमसेल्फ क्या हो जाएगा, मिस्टेक हो जाएगा। और यही पार्ट बी में हमारा क्या है, एरर है। पार्ट बी में क्या है, एरर है। उम्मीद करता हूँ ये चीज क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आगे चलेंगे। सम पीपुल, यहाँ तक दिख रहा है, some people, some some people are always, are always talking about, किस सेंटेंस में यहाँ पर किस पार्ट में एरर है, part A, part B, part C और पार्ट डी, मतलब नो एरर। यहाँ ए, यहाँ है बी, यहाँ है सी और यहाँ पर है डी। पार्ट ए कह रहा है सम पीपुल, क्या कर दिख रहा है जी, हाँ, सम पीपुल मतलब होता है कुछ लोग, are always talking about themselves, कुछ लोग उनके बारे में क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। कहाँ मिस्टेक है बेटा, पार्ट ए है सम पीपुल, पार्ट बी है आर ऑलवेज, पार्ट सी है टॉकिंग अबाउट देमसेल्फ और यहाँ पे है नो एरर। साफ साफ दिख रहा है, जैसे कि हम लोग पढ़ रहे हैं रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, क्या हम पढ़ रहे हैं, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे सम पीपुल मतलब होता है कुछ लोग, क्या होता है, कुछ लोग। कुछ लोग में चाहे दो लोग आए, चाहे चार लोग आए, चाहे पांच लोग आए, चाहे छह लोग आए, चाहे सात लोग आए, तो कुछ लोग हैं वो प्लूरल में आ जाएंगे। किस में आ जाएंगे, प्लूरल में आ जाएंगे। तो यहाँ दे का काम करने लगेंगे। किसका काम करने लगेंगे बेटा, दे का। और दे का अगर प्लूरल हम यहाँ पे सेल्फ वाला केस लेते हैं तो यहाँ पे देम सेल्फ हो जाता है। क्या हो जाता है? देम सेल्फ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? देम सेल्फ। यहाँ पे सेल्फ ना रहकर देम सेल्फ हो जाएगा। ठीक, उम्मीद करता हूँ ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन वाला जो केस है ना वो अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब मैं बढ़ता हूँ थोड़ा सा आगे नेक्स्ट रूल की तरफ। ठीक, अब देखते हैं कुछ ऐसे वर्ड, कुछ ऐसे ट्रांजिटिव वर्ब होते हैं जिनके बाद सेल्फ वाला केस कैसे एग्जाम में पूछता उसकी तरफ हम बात करने वाले हैं। तो देखते हैं यहाँ पे कुछ मीनिंग ऐसे जिनको ये मार बोल सकते हैं कि इसको याद ही करना है, रट्टा मार करना है, याद करना चाहे रट्टा मार के याद करना है, चाहे जैसे जो भी वर्ड मैं यहाँ पे लिखा हूँ इनके बाद ऑब्जेक्ट है तो ठीक है, और ऑब्जेक्ट अगर नहीं है, अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो सेल्फ वाला केस बनेगा। जो भी वर्ड मैं लिखा हूँ उस वर्ड के बारे में बता रहा हूँ। हमने लिखा एक्विट, एक्विट मतलब होता है दोष मुक्त करना। ठीक, अवेल, अवेल मतलब होता है लाभ लेना। एम्यूज मतलब क्या होता है? आनंद मनाना। एब्सेंट मतलब क्या होता है? अनुपस्थित। क्या होता है? अनुपस्थित। एडेप्ट मतलब होता है अनुकूल बनाना। इंजॉय मतलब आनंद करना। प्रेजेंट माने उपस्थित। इंट्रोडक्शन परिचय कराना। प्राइड मतलब, ये सब चीजें हो गई। अब यहाँ पे ये सब जो भी वर्ड है, यहाँ जो भी वर्ड है इनके बाद अगर इनके साथ ऑब्जेक्ट है तो ठीक है। ठीक, ध्यान से रूल को देखना है। अगर इनके साथ ऑब्जेक्ट है तो ठीक है, नहीं तो सेल्फ वाला केस बनेगा। ये रूल है फिलहाल के लिए, इसको नोट डाउन करना है, कॉपी पे नोट करना है। अगर इनके साथ ऑब्जेक्ट है तो ठीक है, अगर नहीं है तो सेल्फ वाला केस बनेगा। मतलब ही के साथ हिम सेल्फ, सी के साथ हर सेल्फ, दे के साथ their self, ये केस बनेगा। ऑब्जेक्ट क्या होते हैं सर? ऑब्जेक्ट जो नाउन और प्रोनाउन होते हैं वही ऑब्जेक्ट होते हैं। जो नाउन और प्रोनाउन होते हैं वही किसका काम करते हैं? ऑब्जेक्ट का काम करते हैं। तो चीज़ों को हम थोड़ा क्लियर करते हैं। एग्जाम्पल पहला, I enjoyed the party last night. Sir ये सही है, इंजॉयड, देखो यहाँ पे वर्ड है इंजॉय और यहाँ पर हमने इंजॉय लिखा होगा, यहाँ इंजॉय है। ठीक, I enjoyed the party last night, मैंने पिछले रात की पार्टी में क्या किया? इंजॉय किया, आनंद लिया। मैंने पिछले रात की पार्टी में क्या किया? आनंद लिया। पास्ट इंडेफिनिट टेंस का अफर्मेटिव बनना, क्या बनना है? पास्ट इंडेफिनिट टेंस का अफर्मेटिव। अब देखेंगे इंजॉय के बाद चीज़ों को क्लियर करते हैं। आई क्या है बेटा? सब्जेक्ट है। आई क्या है? सब्जेक्ट है। इंजॉय क्या है? वर्ब है, सेकेंड फॉर्म में है। द क्या है? कौन है जी? द क्या है? आर्टिकल है। क्या है? आर्टिकल है। और आर्टिकल के बाद क्या आता है? नाउन आता है। क्या आता है? नाउन होता है। बहुत ही मजेदार चीज है। हर एक वर्ड को यहाँ मैं एक्सप्लेन करता हूँ है क्या। The article होता है, ए एन और द आर्टिकल होता है, आर्टिकल भी पढ़ाएंगे उसका यूज कैसे करना है। और आर्टिकल के बाद क्या आता है? नाउन आता है। तो बेटा यहाँ पर आई का नाउन दे रखा है, सेल्फ लगाने की कोई जरूरत नहीं है। हमें इस चीज को कैचअप करना है कि ऑब्जेक्ट दिया है कि नहीं दिया है। तो बेटा ऑब्जेक्ट I का पार्टी दिया है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अब देखेंगे ये करेक्ट है। I enjoyed in the party last night, I enjoyed in the party last night. अब यहां देखेंगे बात बेटा समझना, अंतर दोनों में क्या है। मैं एक बात बता दे रहा हूं, जो प्रीपोजिशन होते हैं जैसे ऑफ हो गया, टू हो गया, इन हो गया, फ्रॉम हो गया, ये सब प्रीपोजिशन कहलाते हैं। अभी इसके बाद प्रोनाउन के बाद कल की क्लास एडजेक्टिव की होगी, कल से एडजेक्टिव के बाद हो सकता है एडवर्ब, फिर प्रीपोजिशन स्टार्ट करेंगे, वर्ब को हम बाद में लेंगे। चीज़ें ये क्लियर हो रही हैं। अगर इन है, टू है, तो इसके बाद जो भी नाउन प्रोनाउन आता है ना, वो इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाता है, वो सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट नहीं रह जाता है। जैसे देखेंगे I enjoyed in the party last night, ये गलत क्यों हुआ सर? गलत इस वजह से हो गया क्योंकि I enjoyed, यहाँ पे इन है ना, इन एक प्रीपोजिशन है, और जो पार्टी है यह प्रीपोजिशन का ये क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। लेकिन आई का ऑब्जेक्ट तो पता ही नहीं चला, इन का ऑब्जेक्ट तो पार्टी हो जाएगा। पार्टी मतलब क्या, पार्टी एक नाउन हो गया, नाउन ही ऑब्जेक्ट कहलाते हैं। कोई याद नहीं करना कि हम शॉर्ट हो ऑब्जेक्ट याद कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं, चीज़ों का कैचअप करना है। पार्टी बेटा नाउन है और ये उससे पहले क्या लगा हुआ है, प्रीपोजिशन लगा हुआ है, तो ये जो नाउन है यह प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया लास्ट नाइट, लेकिन इसका ऑब्जेक्ट तो इसके बाद आना चाहिए ना, इंजॉयड के बाद। ये सब्जेक्ट है, ये क्या है, सब्जेक्ट है, ये क्या है, वर्ब है, इसका ऑब्जेक्ट कहाँ गया, ऑब्जेक्ट है ये नहीं है। तो I enjoyed my self रहेगा, क्या रहेगा, my self रहेगा। यहाँ पर क्या यूज होगा, my self. अगर I enjoyed my self करेंगे तब जाकर ये सेंटेंस क्या हो जाएगा, सही रहेगा। I enjoyed myself in the party last night, ये तब करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्या रहा है, I introduced the topic to the DM. I introduced, मैंने परिचय कराया डीएम से टॉपिक के बारे में, क्या कराया, परिचय कराया। अब देखेंगे इंट्रोड्यूस हमारा यहाँ पे वर्ड वर्ब है, यहाँ पे वर्ड है, ठीक। ये जितना एक्यूट, बार बार इसको रट्टा मारना है, acquit avail amuse absent adapt enjoy present introduce pride, acquit avail amuse absent adapt enjoy present introduce pride, acquit avail amuse absent adapt enjoy present introduce pride, acquit avail amuse absent adapt enjoy present introduce pride. ये सब वर्ड याद करना है, रट्टा मारना चाहिए। जैसे आई इंट्रोड्यूस्ड, मैंने परिचय कराया, the topic, sir यहाँ पे क्या है, नाउन है, द क्या है, आर्टिकल है। बताए तो बताए तो ए एन और द जो होते हैं वही आर्टिकल का काम करते हैं, वही किसका काम करते हैं, आर्टिकल का। तो I introduce the topic to the DM, यार आर्टिकल यहाँ पर the article है, टॉपिक नाउन है और यही ऑब्जेक्ट का काम करेगा, तो आई का ऑब्जेक्ट दे रखा है, इस वजह से यहाँ पर क्या है, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब देखेंगे he introduce to the DM, अब यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, यहाँ टू लग गया प्रीपो, टू प्रीपोजिशन यूज हुआ है तो प्रीपोजिशन का जो दो डीएम आया ये तो इसका, इसका ऑब्जेक्ट हो गया ना। लेकिन यार कहोगे सर ही का ऑब्जेक्ट कहाँ गया, ही का ऑब्जेक्ट नहीं है तो ही इंट्रोड्यूस्ड हिमसेल्फ रहेगा, क्या रहेगा, हिमसेल्फ टू the DM. यहाँ पर इस तरीके से रिफ्लेक्सिव केस का जो प्रोनाउन का केस होता है ना, यहाँ पर अभी आगे देखेंगे नेक्स्ट रूल में। स्टॉप करना तो वहीं पर स्टॉप करना, बंद मत करना। अब आते हैं अपने नेक्स्ट रूल की तरफ, जो हमारा रूल है रूल नंबर थ्री और रूल नंबर फोर। अभी के लिए प्रोनाउन हम देख रहे हैं, अभी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन ही चल रहे हैं, ठीक है ना। काफ़ी मतलब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज काफ़ी बड़ा है, इतना आसान नहीं है। तो देखते हैं नेक्स्ट के रूल की तरफ क्या कह रहा है। कहीं कीप दिया हो, आपका समय बचाने के लिए मैं इसको लिख देता हूँ, ठीक है ना। टर्न दिया हो, क्वालिफाई दिया हो, मूव दिया हो, रेस्ट दिया हो, हाइड दिया हो, बात दिया है, इनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन नहीं आती है। ये आपको याद करना पड़ेगा। Keep, stop, turn, qualify, move, rest, hide, bath, keep, stop, turn, qualify, move, stop, bath. यहाँ पे keep, stop, turn, qualify, move, rest, hide, bath, keep, stop, turn, qualify, keep, stop, turn, qualify, keep, keep, stop, turn, qualify, keep, stop, turn, qualify, इनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन नहीं आती है। जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का केस होता है my self वाला, my self वाला, तो इनके बाद नहीं आती है। अब देखेंगे जैसे यहाँ लिखा है we should keep our self away from bad habit, हमें अपने आप को, हमें खुद को गंदी आदतों से क्या रखना चाहिए, दूर रख, क्या रहना चाहिए, दूर रहना चाहिए। हमें खुद को गंदी आदतों से क्या रखना चाहिए, दूर रहना चाहिए। तो यहाँ पे कीप दिया है ना, क्या दिया, कीप, और सर यहाँ पे कीप है, कीप यहाँ पर दिया है, तो इनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन नहीं आती है, our self जो नहीं आएगा, यानी कि सेंटेंस क्या है, गलत है। Our self हटाएंगे उसके बाद सही रहेगा। आगे देखेंगे she hide herself behind the door, यहाँ पे देखो हाइड है, हिड है, अब यहाँ पर ये भी है, यहाँ पे ये नहीं रहेगा, तो she hid herself behind the door, इसके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का केस नहीं आना चाहिए, हर सेल्फ नहीं रहेगा, ये हो जाएगा गलत। ठीक, इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, keep, stop, turn, qualify, move, bath, ठीक, इनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन नहीं आती है। आगे है फेवर, रिपोर्ट, साइट, पार्डन में छपा, क्षमा करना, सेपरेशन माने होता है अलग होना, लीव माने होता है छोड़ना, एक्सक्यूज माने माफ करना, मेंशन, इनके बाद पोजेसिव एडजेक्टिव नहीं आते हैं। क्या नहीं आते हैं, पोजेसिव एडजेक्टिव। अब कहोगे सर पोजेसिव एडजेक्टिव क्या होते हैं, पोजेसिव एडजेक्टिव जैसे हम लिखते हैं my book, ठीक, your book, your book, यहाँ पे हर बुक, यानी कि आई मी माई, जो थर्ड वाला, ये पहला दूसरा तीसरा चौथा मैं लिखवाया हूँ, इसको पढ़ लेना इसको, ये वाला जो पोजेसिव एडजेक्टिव होता है ना, इनके बाद पोजेसिव एडजेक्टिव नहीं आते हैं। ठीक, इतना ध्यान में रखना है कि इनके बाद हम माई का प्रयोग नहीं कर सकते, इनके बाद हम योर का प्रयोग नहीं कर सकते, इनके बाद हम हर का नहीं प्रयोग कर सकते, इनके बाद हम आवर का प्रयोग नहीं कर सकते। ठीक, जैसे I need your favour, मैंने बताया है कि योर का प्रयोग नहीं कर सकते, ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यानी कि माई नहीं आ सकता, योर नहीं आ सकता, हर नहीं आ सकता, हिज नहीं आ सकता, आवर नहीं आ सकता, इट्स, ये सब नहीं आ सकते हैं। इन सब वर्ड के बाद ये पोजेसिव पोजेसिव एडजेक्टिव होते हैं, ये सब का यूज हमें नहीं करना। अब देखेंगे, अब लेकिन घुमाकर कैसे कर सकते हैं। I need your favour, तो फेवर यहाँ दिया है, क्या दिया, फेवर दिया है यार, इनके बाद, इनके पहले होना चाहिए, ठीक है ना, इनके पहले या इनके बाद पोजेसिव एडजेक्टिव नहीं आते हैं। तो I need your favour, यहाँ योर आ गया है ना, तो गलत है। और I need favour from you यहाँ सही रहेगा। अगर इसको हमें सेट करना होगा तो फेवर फ्रॉम यू कर सकते हैं, योर फेवर नहीं रहेगा। I can not, यहाँ सेपरेशन आ गया ना, क्या आ गया, सेपरेशन आ गया, इससे पहले योर दिया हुआ है, यानी कि इनके पहले, सॉरी लिखे पोजेसिव, इनके बाद पोजेसिव एडजेक्टिव नहीं आते हैं, इनके पहले पोजेसिव एडजेक्टिव, यहाँ पहले रहेगा, क्या रहेगा, इनके पहले पोजेसिव एडजेक्टिव नहीं आएंगे। I can not bear separation from you, ये देखिए सेपरेशन से पहले यूअर आया हुआ है। मैंने बताया यहाँ जितना भी सेंटेंस यहाँ पे जो भी पोजेसिव एडजेक्टिव दिया है ना, इसके पहले नहीं आ सकता है। तो सेपरेशन यहाँ भी है, सेपरेशन यहाँ भी है, यूअर यहाँ नहीं आएगा, गलत हो जाएगा। अगर इसको सेट करना होगा, बनाना होगा, तो फ्रॉम का यूज करके, कैसे यूज करके, फ्रॉम का। I can not bear separation from you. अब कहोगे सर इसका हिंदी बताइए। I can not bear, मैं सहन नहीं कर सकता, मैं तुमसे अलग होकर नहीं रह सकता हूँ, मतलब ये हो गया मैं तुमसे अलग होकर नहीं रह सकता हूँ। ये यहाँ पर प्रोनाउन के सारे पार्ट क्या होते हैं, कंप्लीट होते हैं। और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें तो प्रोनाउन के सात पार्ट हुए हैं, उस वीडियोज को देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। अब जो नेक्स्ट पार्ट आप सभी को मिलने वाला है वो मिलने वाला एडजेक्टिव का, तो एडजेक्टिव का क्लास लेकर मैं हाजिर हो जाऊंगा जल्दी आपके सभी के सामने। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।